Hi, this is Dipesh and you're watching my YouTube channel Phewww Reviews and Phewww Opinions. आज Ajay Devgan की movie Bhuj The Pride Of India release हो चुकी है डिज्नी हॉटस्टार में, directed by Abhishek Dudhaiya. Abhishek Dudhaiya की ये पहली मूवी है, it's directorial debut for him और उन्होंने अच्छा काम किया है। Coming on to plot, trailer देख के आपको प्लॉट तो पता ही चल गया होगा। ये वॉर बेस्ड मूवी है। 1971 में जब India was helping Bangladesh to get freedom, तब पाकिस्तान उसे काउंटर अटैक करने के लिए सोचता है कि पूरी की पूरी इंडियन आर्मी जब ईस्ट साइड में फोकस्ड है, हम वेस्ट साइड से हमला करेंगे और एक ज़मीन अपने पास ले लेंगे, फिर हम नेगोशिएट करेंगे और हम बोलेंगे क्या आप बांग्लादेश से पीछे हट जाओ, मतलब ईस्ट पाकिस्तान से विड्रॉ कर लो अपनी आर्मी और हम यहाँ से विड्रॉ कर लेंगे। लेकिन ऐसा पॉसिबल तो होता नहीं है इंडिया और पाकिस्तान के बीच में। बहुत ही बढ़िया दिमाग लगा देते हैं यहाँ पे पाकिस्तान की आर्मी। वो सोचते हैं कि कच्छ एंड Bhuj ये सिर्फ दो ब्रिज के कारण जुड़े हुए हैं मेन लैंड से, और जो कम्युनिकेशन होता है वो अगर फास्ट करना है तो उनके पास एक एयर बेस है, जो एयरफोर्स का एयर बेस होता है, एयर स्ट्रिप। पाकिस्तान सोचता है कि क्यों ना हम वो दो ब्रिज उड़ा दिया और ये एयर बेस को उड़ा दिया तो इंडियन आर्मी को हेल्प नहीं मिलेगी। 18 घंटे में हम पूरी की पूरी कच्छ और Bhuj को अपने अंडर ले लेंगे और फिर हम नेगोशिएट करेंगे इंडियन गवर्नमेंट के साथ। तो यही प्लान के साथ वो पूरे के पूरे एयर स्ट्रिप्स को उड़ा देते हैं बम से। Vijay Karnik, who is played squadron leader Vijay Karnik, which is played by Ajay Devgan, to वो जाते हैं गांव में, वहाँ के फीमेल्स लोगों से रिक्वेस्ट करते हैं हेल्प करने के लिए और वहाँ के फीमेल्स राज़ी भी होते हैं। Now to be honest salute है इनको। ये सिर्फ रोड बनाने या फिर एयर स्ट्रिप बनाने की बात नहीं चल रही, ये एयर स्ट्रिप बना रहे हैं in between war, in between war बम गिर रहे हैं, कभी भी बम गिर सकता है, फायरिंग हो सकती है, जान जा सकती है, हाथ पैर कट जा सकते हैं, फिर भी इतनी दिलेरी दिखाना, हाँ बोलना, भाई इसके लिए बहुत बड़ा जिगरा चाहिए to be honest, and salute for such people. And इन्हीं लोगों के कारण आज इंडिया एक सोवरेन स्टेट है, इंडिपेंडेंट स्टेट है टू बी ऑनेस्ट, और इन्हीं लोगों के कारण आज India one of the most most influential country in the world है। तो ये पूरी की पूरी Film की प्लॉट है। Now coming on to cast, as I said squadron leader Vijay Karnik sir का रोल प्ले किया है Ajay Devgan ने, आ, Sharad Kelkar है इसके अंदर, Sanjay Dutt है जो कि रॉ रॉ एजेंट है, Sharad Kelkar है जो कि एक रेजिमेंट के कर्नल है।
बहुत ही बढ़िया है। Sharad Kelkar being a good actor उतना उनको स्क्रीन टाइम नहीं मिला है मूवी में टू बी ऑनेस्ट, लेकिन whatever screen time he got, he proved again that he has that acting craftsmanship in him to be honest. उनके पास वो क्राफ्ट है, वो एक्टिंग है और, uh, he is an good artist to be honest. Sanjay Dutt है उसके अंदर। Sanjay Dutt sir you know जब भी स्क्रीन पे आते हैं you know आपकी आँखें Sanjay Dutt के ऊपर टिक जाती है। Ajay Devgan है, Ajay Devgan ने डिसेंट ही एक्टिंग की है, जैसे एक्टिंग करते हैं वो अच्छी एक्टिंग करते हैं। मेरे को लगता है कि अभी ये उन्हें उनके लिए है ना रोज़ का काम हो चुका है, क्योंकि मुझे कभी-कभी लगता है कि अगर पचास fifty to sixty percent roles उनके ऐसे ही होते हैं नॉर्मली। हाँ, no they either he is from some police या फिर आर्मी uh, या फिर मतलब मोस्ट ऑफ द टाइम तो ऐसे रोल वो बहुत ही बढ़िया तरीके से निभा देते हैं। नोरा फतेही है who is a spy, surprise कि उस इसमें कोका कोला वाला गाना नहीं था। एंड, uh, मेरे लिए सरप्राइज था बहुत बड़ा एमी विर्क को देखना। एमी विर्क, uh, किसी को पता नहीं तो एक पंजाबी म्यूजिशियन है। अगर आपको एमी विर्क पता नहीं तो आइदर आपको म्यूजिक में कोई इंटरेस्ट नहीं है या फिर आपका दिल कभी टूटा नहीं है। एमी विर्क ऐसा कोई बंदा नहीं रहेगा जिसने एमी विर्क के गाने नहीं सुने रहेंगे दिल टूटने के बाद। तो and he is a very good actor. I I I was surprise कि इतनी अच्छी एक्टिंग भी कर लेते हैं। उसने बहुत ही बढ़िया एक्टिंग कर ली। मुझे कहीं भी नहीं लगा कि है ना एमी विर्क, अ, मतलब I thought कि मतलब मैं इतने सारे सिंगर्स, अ, एक्टिंग करते हैं ना, जैसे हिमेश रेशमिया हो गया, सोनू निगम हो गए, हाँ, हनी, यो यो हनी सिंह हो गया। To be honest this guy, uh, is a really very good actor, very fine actor. अभी मेरे को डर लग रहा है कि वो म्यूजिशियन पहले या एक्टर पहले, अ, पता नहीं, लेकिन अच्छा बहुत बढ़िया एक्टिंग करी है एमी विर्क ने। बहुत ज़्यादा मैंने उनके बारे में बात कर ली क्योंकि he has impressed me really well. Now coming on to background score. Background score is super, मेरे को बहुत पसंद आया बैकग्राउंड स्कोर। यही बैकग्राउंड स्कोर है ना शेरशाह में होना चाहिए था। मैंने शेरशाह के रिव्यू करते वक्त बोला कि it was missing, the background score was missing, it could have been better. ऐसा वाला बैकग्राउंड स्कोर देना चाहिए था। सिनेमेटोग्राफी एवरेज ही लगी, ऐसे तो कुछ मेरे को इतना ये नहीं लगा, लेकिन नॉर्मल जैसे होता है वैसे सिनेमेटोग्राफी, शॉट्स कैप्चर्स किए हैं, सीन कैप्चर्स किए हैं। Okay, now coming on to things that I liked. Things I liked, मैंने बोला कि आप मेरे को बैकग्राउंड स्कोर काफ़ी अच्छा लगा इसका, एंगेज करके रखता है। डायलॉग्स जो दिए हैं, इंस्पिरेशनल डायलॉग जो मैंने बोला कि शेरशाह में मिसिंग है, इसमें आपको एक इंस्पायरिंग डायलॉग्स है, मोटिवेशनल डायलॉग्स है। थर्ड, इसमें एक थीम सॉन्ग्स भी है।
जो एंड में एक घंटे के एंड में कंटिन्यूस बजते रहता है। जब कोई शहीद होता है तो ये गाना उनके पीछे बजता है as an inspiring song. You can take it as a theme song करके। I like theme. Last का एक घंटा पिक्चर का बहुत बढ़िया है, टू बी ऑनेस्ट, बहुत इमोशनल है and really very very proud feel होता है। तीन चीज़ जो मेरे को बिल्कुल पसंद नहीं आया, मतलब एक तो था कि हीरोइज्म बहुत ही रियलिज्म से दूर है, रियलिज्म एंड हीरोइज्म ये मैं हमेशा बोलता रहता है कि कीप it raw. South के Film देखेंगे या फिर शेरशाह देखेंगे एंड एक्सेट्रा, जो कि एक साउथ के डायरेक्टर ने बनाई है, they keep it raw, they keep it real. यहाँ पे इतना हीरोइज्म दिखा देते हैं ना हीरो का, ओवर द टॉप चले जाते हैं, ओवर द टॉप हाईली मतलब ओवर ड्रामेटिक सीन। एक सीन ऐसा है ओपनिंग सीन जहाँ पे एक क्रैश प्लेन आ रहा है उसके पास और इनकी क्रैश Ajay Devgan जिस जीप में जा रहे हैं वो भी ऑलमोस्ट जल चुकी है और ये जाके दोनों की टकराव हो जाता है और Ajay Devgan गिर जाते हैं पलटी मार के, लेकिन उनको सिर्फ इतनी सी एक खरोच आ जाती है। I don't know कैसे, मतलब वहाँ से क्रैश प्लेन आ रहा है, चलो उसमें बारूद भी ना हो, एक क्रैश प्लेन का वजन टन्स में होता है और एक जीप का वजन होता है, इतना जोर से कोलिजन होने के बाद अगर आप गिर जाते हो तो आपको बहुत हर्ट होना चाहिए, एक खरोच तो नहीं आएगा, इतना तो हंड्रेड परसेंट श्योर है। या बाइक से गिर जाते हो तो स्प्रेन के साथ में हा, हा, हाथ फ्रैक्चर होने का डर रहता है। तो ये तो टकरा है, टकराया है जेट और जीप। दूसरा एक लगा था जब नोरा फतेही फतेह अली खान जो स्पाई है जो पता चल जाता है तो उसका चेहरा जोर से वो कांच पे ऐसे ठप ठप करके मारता है बहुत जोर से, और मारता ही नहीं बल्कि वो चेहरे को ऐसे वो टूटे हुए कांच पे ड्रैग भी करते हैं मिरर पे। फिर भी नोरा फतेह अली खान का हल्का सा यहाँ पे खरोच होता है, मुझे पता नहीं, लेकिन इतना जोर का इम्पैक्ट टू बी ऑनेस्ट आपका ये पूरा चेहरा छिल जाना चाहिए था और जैसे आपको ड्रैग करते हैं ना तो आपकी पूरी की चमड़ी उतर जानी चाहिए, पर ऐसा कुछ नहीं हुआ। नोरा फतेह अली खान है, इतनी खूबसूरत है, शायद से उनको लगा रहेगा इतना खूबसूरत चेहरा बिगाड़ने में उनका कोई हक नहीं बनता, इसलिए उन्होंने सिर्फ एक हल्का सा निशान दे दिया। I don't know how. This is what is called realism और हीरोइज्म के बीच में। सेकेंडली मेरे को ये थोड़ा सा ये लगा कि कुछ ज़्यादा हीरो हीरोइज्म दिखा दिया था Ajay Devgan सर के इसके अंदर, बहुत ज़्यादा हीरोइज्म दिखाया है रियलिज्म से दूर हटके कि कुछ भी हो हीरो को कुछ खरोच नहीं आने वाला, कुछ भी हो हीरो को कुछ डैमेज नहीं होने वाला। एक सीन तो ऐसा है जहाँ पे Sanjay Dutt सर ने कम से कम मेरे को लगता है पचास साठ आदमी लोगों को अकेले को मार दिया, अकेले ने मार दिया, और किसी भी पाकिस्तानी सोल्जर्स के पास एक बंदूक नहीं थी, सिर्फ एक मेजर के पास बंदूक रहता है जिसको वो गले में रख के मार देता है, और बाजू में सौ कम से कम बीस पच्चीस लोग उसको मार रहे हैं और वो पच्चीस लोगों को मार रहे हैं। I don't know how it is inhumanly impossible. अगर वैसा हुआ रहेगा तो भाई सल्यूट है तुमको।
ये होता है क्रिएटिव लिबर्टी जो उन लोग लेते हैं। थर्ड मेरे को लग रहा है V F X V F X पे थोड़ा और क्यों नहीं खर्चा करते हैं मुझे पता नहीं आज तक बॉलीवुड इतना डरते क्यों है, जब साउथ में इतना वी एफ एक्स इस्तेमाल करते हैं उसका अगर सेवेंटी टू एटी परसेंट भी इस्तेमाल कर दिया बजट में तो क्या जाता है। इसमें टॉम क्रूज वाले वी एफ एक्स इफेक्ट्स नहीं दिखते हैं जो कि टॉम क्रूज वाले Film में दिखते हैं एरोप्लेन पैसे, लेकिन एक डिसेंट वी एफ एक्स है। I won't say even decent, लेकिन I was expecting something good in this V F X. On a whole a movie is watchable, आपको इंस्पायर भी कर लेती है, आपको इमोशन भी कर लेती है, ड्रामेटिक मूवी है, लेकिन हीरोइज्म से भरी पड़ी है। मतलब ये ये टिपिकल बॉलीवुड वॉर मूवी है। टिपिकल बॉलीवुड वॉर मूवी समझ रहे हैं, जहाँ पे हीरो को खरोच नहीं आती है, खराश नहीं आती है, कुछ नहीं आती है, लेकिन वो अकेला जाके सब कुछ करके आ जाता है रिटर्न। टिपिकल बॉलीवुड मूवी है, टिपिकल बॉलीवुड मूवी है और कुछ नहीं है इसके अंदर, और कुछ नहीं है in sense okay okay movie है। अ, आप देख सकते हैं, it's a watchable movie to be honest. लेकिन if you ask me whether to go for Shershaah और Bhuj, I would so I would say go for Shershaah first and then go for the Bhuj. वैसे भी मैंने वही बोला था, मेरा भी फेवरेट वैसे ही मैंने बोला था कि I will go for Shershaah, then I will go for Bhuj and then I will go for Bell Bottom. इतना ही था रिव्यू। हम मिलते हैं फिर से किसी और मूवी के रिव्यू में। अगर आपको ये अच्छा लगा तो प्लीज़ यहाँ पे सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you, bye.